अच्छा दोस्तों, एक बात बताइए कि आप लोगों को कौन सा सुपर हीरो सबसे ज्यादा पसंद है? हमें पता है कि कोई कहेगा बैटमैन तो कोई कहेगा सुपरमैन, और कुछ हनुमान जी के भक्त तो हनुमान जी का नाम भी ले लेंगे, जो कि अपनी जगह बिल्कुल सही है। लेकिन अगर हम कहें कि कुछ सुपर हीरोज बिना मैजिकल पावर के भी वो कारनामे कर जाते हैं जिनके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता, तो आप क्या कहेंगे? नहीं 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 नहीं, नहीं। दोस्तों हैरान मत होइए, क्योंकि हम बिल्कुल भी मजाक नहीं कर रहे हैं। वाकई में ऐसे सुपर हीरोज इस दुनिया में मौजूद हैं जो बिना सुपर पावर्स के दूसरों की मदद करने के लिए खड़े हो जाते हैं, फिर चाहे वो इंसान हो या जानवर। ऐसे में दोस्तों आज मैं यानी कि आपका दोस्त कौन, किसी और दिन बताऊंगा। अपने इस वीडियो में कुछ ऐसे एनिमल रेस्क्यूज दिखाने जा रहा हूं जहां पर लोग फरिश्ता बनकर आए और करिश्माई तरीके से मुसीबत में फंसे जानवरों की जान बचा ली। चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल fact mantra को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे के बटन को दबाना ना भूलें। सबसे पहले दिल दहला देने वाली इस वीडियो को देखिए, जहां पर हम ये देख सकते हैं कि किस तरह ये डॉग रॉड में फंसा हुआ है, जिसकी वजह से उसका पीछे का पूरा हिस्सा घायल हो गया है। ऐसे में ये दर्द से तड़प रहा है और इसके बचने की उम्मीद बहुत ही कम है। लेकिन rescue टीम ने भी हार नहीं मानी, जहां सबसे पहले तो उन्होंने इसे इस जगह से निकाला और फिर इस पपी को animal aid अल्टीमेटेड ऑर्गेनाइजेशन के पास ले जाया गया, जहां इसका ट्रीटमेंट हुआ और ये पता चला कि इसके इंटरनल ऑर्गन्स अभी भी डैमेज नहीं हुए हैं, जिस कारण इसके जीने की पूरी उम्मीद है। हालांकि शायद ये मर गया होता, लेकिन वॉलंटियर्स ने इसे मरने नहीं दिया, जहां हर शख्स ने इसको खूब सारा इसका ख्याल रखा और इसी का नतीजा था कि अब ये डॉग सही सलामत और खुश है, वरना जिस हाल में ये था ना, उसे देखकर कोई भी उम्मीद नहीं कर सकता था कि ये वापस हंस खेल पाएगा। दोस्तों अब आप इस वीडियो पर नजर डालिए, जहां हमारे भारत के animal एड अल्टीमेटेड नाम की ऑर्गेनाइजेशन को ये फोन आया कि एक छोटा सा पपी पूरी तरह से टार में लिपटा हुआ है, जिसकी वजह से उसे काफी परेशानी हो रही है और बिना rescue टीम के उसको निकाला नहीं जा सकता। ऐसे में rescue टीम आई और उन्होंने इस पपी को बाहर निकाला। फिर देखा गया कि इसी का एक भाई भी बहुत ही बुरे हाल में टार से लथपथ था। इन दोनों की बॉडी से गंदगी को तेल की मदद से निकाला गया और फिर साफ सुथरा किया गया, लेकिन बाद में पता चला कि इन्हीं की बहनें भी इन्हीं हालातों से जूझ रही हैं, जिसकी वजह से उन्हें भी rescue किया गया और सभी पपी सही सलामत उनकी मां के पास पहुंचा दिए गए। हालांकि ये काम काफी ज्यादा मुश्किल था और अगर थोड़ी सी भी देर हो गई होती ना तो टार की वजह से इनकी जान चली जाती, लेकिन सही वक्त पर rescue टीम ने आकर अपना जादू दिखाया और इनको बचा लिया।
दोस्तों, किसी दूसरे जानवर को rescue करने और हाथी को rescue करने में जमीन आसमान का फर्क होता है, क्योंकि हाथी का वजन बहुत ही ज्यादा होता है। ऐसे में दोस्तों, अगर कोई हाथी इस गड्ढे में गिर जाए तो स्थिति और भी ज्यादा खराब हो जाती है। दोस्तों, यहाँ भी कुछ ऐसा ही हुआ और जैसे ही rescue टीम को ये पता चला कि एक हाथी सूखे गड्ढे में गिरा हुआ है, वो इसे तुरंत बचाने पहुंच गए। हालांकि उन्हें पता नहीं था कि ये कब से यहाँ गिरा हुआ है, लेकिन हाथी को देखकर ऐसा लग रहा है कि ये काफी समय से यहाँ फंसा हुआ है, जिसकी वजह से ये थके होने के साथ साथ काफी गुस्से में भी है और इसी वजह से उसे बार बार पानी पिलाने की कोशिश की जा रही है। अब दोस्तों, इस हाथी को यहाँ से निकालने का एक ही रास्ता था और वो ये था कि कैसे भी करके इस गड्ढे को बड़ा किया जाए। और जैसे ही गड्ढा बड़ा हो गया, दूसरी मुश्किलें सामने आ गईं, जहां किसी भी तरह से इसे बाहर निकाला जाए, जिसके लिए चेन से लेकर रस्सी तक हर एक चीज आजमाई गई ताकि इस हाथी को निकाला जाए और अंत में ये काम सक्सेसफुली हो गया। वैसे दोस्तों, क्या आपने कभी किसी की मदद की है? अगर की है तो किसकी की है और कब की है? इस बारे में हमें और हमारे सब्सक्राइबर्स को comment सेक्शन में आकर जरूर बताएं। और बाकी अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, अब आप एक और भारत की ऑर्गेनाइजेशन से मिलिए जो जानवरों की जान बचाती है, जहां rescue चैरिटेबल ट्रस्ट नाम की इस ऑर्गेनाइजेशन को यह पता चला कि एक लेपर्ड का पैर बुरी तरह से फंस गया है और इसी वजह से इस rescue टीम ने सबसे पहले तो लेपर्ड को नींद की दवा से शूट किया और जैसे ही वो सो गया वैसे ही उसके पैर से ट्रैप को हटाया गया और फिर इसे केज में बंद करके क्लिनिक ले जाया गया ताकि डॉक्टर इसके घाव को सही कर सकें। अब तो आप समझ ही सकते हैं, जहां इंसानों को देखने वाला कोई नहीं है, वहां कुछ ऐसे भी लोग मौजूद हैं जो जानवरों के भी घाव पर मलहम लगाने के लिए तैयार रहते हैं। वैसे दोस्तों, लेपर्ड तो फिर भी ठीक है, लेकिन क्या आप सोच सकते हैं कि कोई सांप को भी बचा सकता है? अगर नहीं सोच सकते तो जरा एक नजर यहाँ डालिए, क्योंकि ये वीडियो हमारे भारत की है, जहां पर एक सांप कुएं में फंस गया था। हालांकि वो पहले तो इस बिल में था जिसके अंदर हाथ डालकर तो ये लोग उसे निकाल नहीं सकते थे। ऐसे में ये लोग कोशिश कर रहे थे कि कैसे भी करके सांप बाहर आ जाए और ये उसे पकड़ लें, लेकिन सांप जैसे ही बाहर आया वैसे ही वो पानी में कूद गया। लेकिन सबसे ज्यादा हैरानी तो तब हुई जब उस सांप के साथ rescue टीम का एक मेंबर भी पानी में कूद गया और फिर उसने सांप को पानी से बाहर निकालकर दूर जंगलों में छोड़ दिया। दोस्तों, कैलिफोर्निया की इस rescue टीम की स्टोरी भी कम हैरान करने वाली नहीं है, जहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह एक छोटा सा पपी टायर में फंस गया है, जिसे देखकर ऐसा लग रहा है कि इसकी हालत काफी नाजुक है। ऐसे में तुरंत rescue टीम को बुलाया गया और जैसे ही rescue टीम पहुंची उसने तुरंत पपी को निकालने की मुहिम शुरू कर दी। लेकिन ये काम काफी मुश्किल था, जहां पहले तो इसकी गर्दन में तेल लगाकर इसे बाहर निकालने की कोशिश की गई, पर गर्दन में सूजन आ गई और इसी वजह से इन्होंने ये निर्णय लिया कि अब वो डायरेक्ट स्पेशलिस्ट के पास जाएंगे। इसीलिए इन्होंने टायर सहित इस पपी को उठा लिया और फिर टायर को काटा गया, जिसके बाद जाकर तीन महीने के बाद पपी सही सलामत बच गया।
ऐसे में दोस्तों आपसे बस इतनी ही उम्मीद है कि आपको हमारी आज की वीडियो काफी पसंद आई होगी। अगर हाँ तो इस वीडियो के बारे में हमें comment करके जरूर बताएं और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस को लगातार देखने के लिए हमारे चैनल fact mantra को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखने के लिए शुक्रिया। दोस्तों आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।